जय गोपीनाथ जी की दोस्तों, मैं हूं रतन सिंह शेखावत और आज आपको लेके चलूंगा मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में Onkareshwar Jyotirling. और मैं आपको Onkareshwar Jyotirling के दर्शन करवाऊंगा और साथ ही Onkareshwar Jyotirling और वहां का जो महादेव मंदिर है उसका मैं संक्षिप्त आपसे परिचय कराऊंगा।
Onkareshwar Jyotirling 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है, जो भगवान शिव के 12 दिव्य रूपों में से एक है। यह Jyotirlinga मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में स्थित है और इसे अद्वितीय इसलिए माना जाता है क्योंकि यह नर्मदा नदी के बीचों बीच ओंकार पर्वत पर स्थित है। इस ओंकार पर्वत का आकार ओम के समान है, जो हिंदू धर्म में एक अत्यंत पवित्र और महत्वपूर्ण प्रतीक माना जाता है। Onkareshwar Jyotirling से जुड़ी कई पौराणिक कथाएं हैं। एक प्रमुख कथा के अनुसार भगवान शिव ने यहाँ अपने भक्त मानधाता की तपस्या से प्रसन्न होकर Jyotirlinga के रूप में प्रकट हुए। आपको बता दें, राजा मानधाता का भव्य और विशाल किला मंदिर से थोड़ी ही दूर पहाड़ी पर बना है, जिसके अंदर बने सुंदर महल दर्शनीय है। एक अन्य कथा में कहा जाता है कि विंध्य पर्वत ने यहाँ आकर कठोर तपस्या की थी और भगवान शिव ने उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर उसे आशीर्वाद दिया था। ओंकारेश्वर मंदिर की स्थापत्य कला अद्वितीय है। यह नर्मदा नदी के किनारे दो तटों पर बसा है और एक पुल के माध्यम से जुड़ा हुआ है। मंदिर के मुख्य गर्भगृह में भगवान ओंकारेश्वर की मूर्ति स्थित है, जहां प्रतिदिन हजारों श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। मंदिर का शिखर और उसके चारों ओर की नक्काशी मध्यकालीन भारतीय वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करती है। मंदिर के भीतर बड़े बड़े खंभों पर की गई नक्काशी हर किसी का आकर्षण का केंद्र है। ओंकारेश्वर पहुंचने के लिए आपको पहले इंदौर या खंडवा पहुंचना होगा। इंदौर से ओंकारेश्वर की दूरी लगभग 77 किलोमीटर है और खंडवा से लगभग 60 किलोमीटर। आप यहाँ सड़क मार्ग से आसानी से पहुंच सकते हैं। रेलवे और हवाई मार्ग से भी यहाँ का सफ़र काफ़ी सुविधाजनक है। महाशिवरात्रि और श्रावण मास के दौरान यहाँ विशेष आयोजन होते हैं। इन दिनों में ओंकारेश्वर में भारी भीड़ होती है और भक्तजन दूर दूर से यहाँ पर भगवान शिव के दर्शन के लिए आते हैं। इसके अलावा हर सोमवार को भी यहाँ भक्तों की काफ़ी भीड़ होती है। नर्मदा नदी को भारत की पवित्र नदियों में से एक माना जाता है। यहाँ के स्थानीय लोग मानते हैं कि नर्मदा नदी में स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसलिए ओंकारेश्वर की यात्रा नर्मदा नदी में स्नान के बिना अधूरी मानी जाती है। आपको बता दें, यहाँ आने वाले श्रद्धालु नदी में स्नान के साथ बोट में बैठकर नदी में दूर तक बोटिंग का भी लुत्फ उठाते हैं। Onkareshwar Jyotirling के पास ही ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग भी स्थित है, जिसे द्वारकाधीश मंदिर भी कहा जाता है। इसके अलावा यहाँ से कुछ दूरी पर सिद्धनाथ मंदिर, राजा मानधाता का किला और अन्नपूर्णा मंदिर भी दर्शनीय स्थल है।
तो दोस्तों, यह था Onkareshwar Jyotirling का संक्षिप्त परिचय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको हमारे अगले वीडियो की जानकारी मिल सके। Onkareshwar Jyotirling की यात्रा करने का अनुभव अगर आपने किया है तो कमेंट में हमें जरूर बताएं। धन्यवाद। हर हर महादेव।